जब हमारी लाइफ में कोई प्रोब्लम आती भले वो छोटी हो या बड़ी हो तो ज़्यादा तर दिमाग में यही बस ख्याल चल रहे होते हैं कि कैसे इस प्रोब्लम से बचा जाए बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो यह हिम्मत कर पाते हैं कि उस प्रोब्लम का वो सामना करें उस problem को solve करें भले हम यह जानते हूं कि problem से भागना कोई इसका solution नहीं है हमें इसका सामना करना है पड़ेगा अर जब हम किसी problem का सामना करते हैं तो यार इससे हिम्मत मिलती है ऐसा तो है नहीं कि आज हम इसी problem से भाग गए उसका हमने सामना नहीं किया तो वो कोई आने वाले time में हमारे सामने कोई problem नहीं आगी यार problem तो आती रही लाइफ में बट जैसे हमने उसका सामना किया किसी भी problem का तो हमें इससे हिम्मत मिलती है अब भले ही कोई भी problem आई हमारे सामने हमारे अंदर at least उसका सामना करने के लिए उसको face करने के लिए उसको tackle करने के लिए हमारे पास हिम्मत होगी और at the end किसी भी problem से भाग कर उससे छुटकारा नहीं पाया जा सकता आपको उसका सामना करना ही पड़ेगा उसको tackle करना ही पड़ेगा चाहिए हस कर करो चाहिए आप रो कर कर रहो आपके पास कोई रास्ता नहीं होता बट आपको उस प्रोब्लम को face तो करना ही पड़ेगा और जो आज ये movie में आप लोगों को बताने वाला हूँ मैं ये कहूँगा कि ये movie आपको आपकी उस problem से जो वो कितनी भी बड़ी हो या छोटी हो कहीं ना कहीं आप लोगों को inspire करेगी कि उस problem से भाग कर नहीं उसका सामना करके उस problem को हटाओ मुश्कार दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाला हूँ वुल्फ चिल्डर्न एनिमे मुवी के बारे में जो 2012 के अंदर आई दी इसे डिरेक्ट और राइट एक इंसान ने कहा है अब मैं ये कहूँ कि यार इस एनिमे सेरीज में बहुत जबरदस एनिमेशन दिखाएग और तकाओ जब इससे प्यार करने लग जाता है तो अपने एक वो एक सीक्रेट उसे बताते हैं अपनी परजाती का आकरी वुल्फ बचा है यह जानने के बाद हाना उससे प्यार करना छोड़ नहीं देती बिल्कि उससे प्यार ही करती है कहती है कि तुम बहुत अच्छे हो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता तुम जो भी हो और फिर हाना और तकाओ दोनों मिलकर साथ रहने लग जाते हैं और इमके दो बच्चे भी होते हैं एक जो लड़की होती है यूग की नाम होता है एमे नाम होता है और कुछ जब इसका दूसरा बच्चा होता है तकाओ का तो इसकी एक accident में इसकी मौत हो जाती है और यह वाला जो scene मैंने देखा है कसम से इस वक्त अपने आंसू रोकना बहुत मुश्किल हो गया था अब हाना के सामने दो चोटे चोटे बच्चे हैं अब यह वुल्फ है वुल्फ के बच्चे मतलब भेडिये के बच्चे जो कभी भी कनवर्ट हो जाते हैं कभी भी ट्रांस्वर हो जाते हैं वुल्फ के अंदर मतलब यह बच्चे हैं इनको अपने ऊपर तो कंट्रोल है नही तो अब हाना के सामने ये प्रोब्लम होती है कि कैसे इन बच्चों को अच्छे से इनका पालन पोशन किया जाए क्योंकि दुनिया कभी इन बच्चों को कभी भी accept नहीं करने वाली है तो हाना टोक्यो छोड़कर एक विलेज में चले जाती है जहां पर आसपास कोई नहीं रह रहा होता ताकि इन बच्चों को ये सई ढंक से पाल पोल सके इनको अच्छी से सिक्षा दे सके और हाना को ये भी पता है कि जब भी बिमार होंगे इनको दिखाने के लिए कभी भी किसी डॉक्टर के पास भी नहीं जा सकती दो को यार बहुत सारी प्रोब्लम से फेस करती है जब ये गाव में जाती है तो वहां पर अपने बच्चों के लिए ये बर्न उनका पालने के लिए जो वो मेहनत करती है कमाल की मतलब इसमें बहुत जबर्दस तरीके से दिखाया गया है जैसे कि मैंने शुरू में कहा कि आप अपनी लाइफ की कोई भी एक ऐसी प्रोब्लम इसके साथ कंपेर कर सकते हो कि मतलब कि हाँ जो सिंपल नहीं थी बहुत जादा हाड थी तो यह जो प्रोब्लम इन्हों ने दिखाई है यहां पर कोई सिंपल तो प्रोब्लम है नहीं जो एक वुल्फ के जो बच्चे उनको पालना है दुनिया से बचाने उनको अच्छी सिक्षा देनी है तो यह जो और इससे डेफिनिटली आपको अपनी लाइफ में जो भी प्रोब्लम जो आती हैं उससे लड़ने की तो कही न कहीं आपको ताकत मिलेगी और मैं जरूर कहूंगा कि है एक बार एक बार एक बार एक बार इसमुवी को जरूर देखो है यूकी और यामे के बारे में बात करूं तो यूकी जो लड़की है, वो बहुत जादा खुले मिजाज की है, वो उसे दोस्त बनाना बहुत पसंद है, उसे दुनिया देखनी बहुत पसंद है, वो अपने आपको वुल्फ कंसिडर नहीं करती, वो कहती है कि मैं तो एक इनसान हूँ, जबकि उसका भाई जो एमे है, वो अपने आपको वुल्फ ही मानता है, इन दोनों के रास्ते बिल्कुल अलग होते हैं, और at the end, जब यह मुवी जब खतम हो रही होती है, तो यह अपने दोनों भाई बैन अपने अलग अलग रास्ते चुन लेते हैं, अब देखो एंडिंग की बात करूं, तो एंडिंग आपको अकेली बैठी दिखाए गई, यार उस चीज को बयां करने के लिए मेरे पार शब्द नहीं है, यार जब यह एंडिंग हो इस मुवी के तो अपने आपको कंट्रोल करना, कहीं बच्चों की तरह रोने ना लग जाओ, यार मेरी तरफ से इस मुवी को मैं देना चाओ अगर किसी ने ये मुवी देख रखे तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों के मुवी कैसी लगी अगर नहीं देखी, तो यार एक बार जाकर जरूर देखो, डेफिनिटली आप लोग इसको जरूर दुबारा से देखोगे, यार एक चीज जो है कि ये हिंदी में नहीं मिलती, ये हिंदी डब नहीं होती, तो बहुत सारे जो लोग हैं जो अच्छा अच्छा content है, उसको देखने से मिस हो जाता है, कितना अच्छी चीज़े हैं जो हम सीखने को मिलता है, इसको काफी जाता तो इसको as a cartoon समझ के कहते हैं, यार एक cartoon है, उसको disrespect कर करते हैं, ये एक art है, जिसमें हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बले ये art कोई भी हो, बट उससे सीखो यार, बहुत जादा अच्छा content इसमें मिलता है, और मैं तो हमेशा से कहता हूँ कि यार, anime, movie, anime, series, बहुत जादा इनमें जो दिखाने, जो creativity है, वो एक अलग ही level क होती है, इनके बहुत जादा freedom होती है इसके अंदर, कि भी हाँ, creativity को कैसे express करें, किसी के expression को कैसे express करें, बहुत जादा इसमें अच्छे से देखने को मिल जाता है, खेर, बस आज के लिए इतना है ता इस वीडियो में, thanks for watching this वीडियो, मिलते है नेक्स वीडियो में, जाहिं झाल